दोस्तों एक इस्थानिय माशा में कहा जाता है गर्दा उड़ा देना जी हाँ वही गर्दा इन दिनों बिहार के अंदर तेजस्वी आदब ने उड़ा रखा है और हालत यह हो गई है दोस्तों कि नच आते हुए भी भारतिय दिनता पार्टी को आगे आकर वो करना पड़ र रही है सबने बिहार में फ्लो टेस्ट देखा किस तरह से तीन आरजेडी के विदायक तूट कर चले गए जनता दल यूनाइटेट बीजेपी के साथ क्यूं तूटे उसकी वज़ा भी निकल कर सामने आ गई जनता दल यूनाइटेट के विदायक गोपाल मंडल ने बता दि होए थे उनके पती अनंत सिंग को जेल से रिहा कराने के रिए प्रकरिया शुरू किये जाएगी कानून बनाया जाएगा तीसरा ये कि चेतरा नाद इसलिए आए क्योंकि उनके पिता भी एक हत्या के मामले में जेल में बनते और आखिरका नितीश कुमार ने उनको जेल से निकल वाया था कानून नियम बनवा कर यह गोपाल मंडल ने का था य जानी के तैत नियम काईदे कानून ताक पर रखकर बाव बलीयों का साथ देना ये इन तमाम दिदाय को अपने साथ लाए थे लेकिन उसके बाद जन विश्वास यातो तेजसुई आदव की तरफ से न आज मैं एक एक खबर आपको बताना जाना हूँ नमस्कार मैं हूं प्राजबल कौतम और आप देख रहे हैं न्यू सर्किल पहले से तीन विदायक गए हुए 79 विदायक थे बिहार में आर्जेडी के जिसमें से रह गए 76 खबर यह है कि एक और आर्जेडी के विदायक ने भा भारतिय जनताब पार्टी का दावन थाम लिया है आज तक ने खबर चापिये क्या लेका है बिहार में मागटबंदन को एक और जटका कॉंग्रेस आर्जेडी के तीन विदायक एंडिये में शामिल हुए है ये खबर है और इस खबर को मैं आगे पढ़कर बता दूँ कौन कौन है वो देखिए इसमें बताया गया है कि कॉंग्रेस के मुरारी गौतम आगटबंदन सरकार में मंतरी रहे थे और चनेरी विदानसवा से विदायक हैं और पाला बतलकर बीजेपी जोइन कर चुके हैं आर्जेडी के जो विदायक है संगीता देवी मोहनिया करने की कोशिश की जा रही है कि ये संकेत है इस संदेश देनी की कोशिश एंडिय को की जा रही है एंडिय की तमाम साती जो छोड़ने के लिए तयार बैते हैं खासका चिराक पासवान और जीतन राम माजी को लेकर क्योंकि हाली में एक ख़बर निकल कर आई थी कि जीतन र सी बनाने के लिए एक सीट हम छोड़ रहा है यानि अपने पहले गटबंदन के सयोगियों को बचाना और इन सब के सासा संदेश इतनी की कोशिश NDA के तमाम घटक दल जिसमें खास तोर पर चिराग पासवान और उपेंद्र कोशवा है कि आपताल मठो किये किसी तरह की भीड़ आप देख रहे थे लगातार लोग उन से चुड़ रहे थे दूसरी जो यात्रा उन्होंने शुरू की वो 14 सुकुल मिटर की उसमें भी लगातार यही देखने को मिल रहा है चाहे दिन का हो चाला हो या रात का अंदेरा आर जेडी के नेता तेजस्वी अदब से ल आखरी चनल होगा उस बक्त ना केबल चिराग पास्वान ना केबल उपेंद्र कुश्वा बलकि जनरता दल यूनाइटेट के 11 विधायक सामने आ सकते हैं जिसकी खबर सबसे पहले आपके अपने चैनल नीज सरके ले दिखाई थी अब ऐसे में हैं कि अगर जनरता दल यू तो आराम से सरकार बनी रहे अब याद रखी एगा तीन पहले गए ते तीन ये गए छे लेकिन अभी भी अल्प मत में आ सकती है सरकार क्योंकि क्यूं कि चीतन रामाजी अभी भी खुश नजर नहीं आ रहा है क्योंकि उनकी हर डिमांड को सिरे से खारिश कर दिया जा रहा पहले दू मंत्री पद ना देना, दूसरा उनके बेटे को मलाईदार मंत्रा लेना देना, तीसरा राजसभा ना भेजना, यह तमाम चीज़ें जीतन रामाजीद देख रहे हैं, जबकि वो बार बार यह कह रहे हैं, जब भी कोई मुद्दा उठाते हैं, तो कहते हैं कि आरज जो भारतीय जनता पार्टी की तो वो गायब हो गए, यानि समराठ चोधरी ओधा भारतीय पार्टी के तवाम नेता, यह बहुत गौर से देख रहे हैं कि किस तरह से खेल बिहार के अंदर किया जारा है, तेज़स्वी यादव कोई ज़ाद मैनत नहीं कर रहें, किसी के लेकिन उसके बावजूत भी तेजस्वी यादव लगातार मजबूत हो रहा है और उनका घटबंदन यानि बीजेपी और जनतातर युनाइटेट का घटबंदन लगातार कम सब्सक्राइब उसे मजबूती देने के लिए सोचिए अपने विदायकों पर वरूसा नहीं है लगातार पर उन्हें तोड़ा जा सके डराया धंकाया जा सके अब लगातार उन लोगों को चिन्नित किया जा रहा है रेडार पर लाया जा रहा है जो आसानी से चूट जाए क्योंकि आपको बता दूँ अगले महीने 21 मार्च हो 11 MLC की सीटें हैं विदा बिहार के अंदर व आदव को लालू प्रसादी आदव को लेकिन खेल हमेशा उल्टा होता जा रहा है अब दी सोचेंज होते जा रहे हैं लगातार निकल निकलकर सामने आ रही कि वही जन्हताताल यूनाइटेट के विदायक चूट रहे हैं फिर खबर निकलकर आ रही है कि भारतिय पार्टी क जो इस सरकार इस वक्त बिहार के अंदर चल रही है वो खत्रे में है यह खोद समराठ चौधरी भी जानते हैं यह विजय सिना भी जानते हैं नितीश कुमार अपने विदायकों की आवाज नहीं उटा पा रहे है इसलिए उनकी विदायक नाराज है और यह सारा का सारा जो खेल किया जा रहा है के वल इसलिए किया जा रहा है थोड़े दिनों बाद आपके सामने में खवर लेकर आँगा इन तीनों विदायकों की आगरकार मुरारी गौतम हो सिदार सौरव हो या फिर ये संगीता देवी ने इन तीनों के साथ क्या डील हुई को कि सबसे पहले आपक कानून सब को घूटी पर टांग कर ऐसे ऐसे बाववलियों को छुड़ाने का काम किया जा रहा है जिनको तेजस्वी आदर में चुड़ाने जमना कर दिया था अब इन तीनों विदायकों से भी एक बड़ी डील की गई है खबर खबर ये है और लेकिन तेजस्वी आदर के जा रही है माना जा रहा है कि आगे जो विदान सवाच चुनाव होगा वह बहुत ज्यादा पीचीदा तो होगा ईपीजेपी के लिए जल्रतातल यूनाइचेट के लिए लेकिन लोग सवाच चुनाव से पहले भी एक बड़ा खेर होने जा रहा है नमस्कार